अगर आपका एज 18 साल हो गया है तो voter card kaise apply करेंगे अपने मोबाइल से। तो मोबाइल से voter card apply करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल का Play Store को ओपन कर लेंगे। एंड Play Store ओपन होने के बाद आपको एक एप्लीकेशन voter Helpline नंबर, इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, voter, B O T E N, voter helpline लिखिएगा। एंड यहाँ से लिखने के बाद अभी मेरा क्या है, ऑलरेडी इसमें डाउनलोड किया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है, इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। चलिए मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल किया, यहाँ से ओपन कर लेते हैं, ठीक है। ओपन करने के बाद अगर आप पहली बार voter card apply कर रहे हैं तो आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन करके रखे हैं तो आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल नंबर से अपने आईडी से लॉगिन करके दूसरा किसी का नहीं कीजिएगा, नया से कीजिएगा, अलग से। चलिए हम सबसे पहले होम टैब में आ जाते हैं। एंड यहाँ पे देखिए ऑलरेडी मेरा रजिस्ट्रेशन है, चलिए इसको हम लॉग आउट कर लेते हैं। एंड लॉग आउट होने के बाद, ठीक है, अभी हम क्या कर दिए, लॉग आउट, ठीक है। सबसे पहले हम इस वाले पेज को लॉग आउट कर दिए। चलिए एक बार हम चलते हैं, हम देखते हैं किस और एप्लीकेशन डाउनलोड किया। अब चलिए यहाँ पे आके क्या करते हैं, लॉग आउट कर देते हैं। चलिए हम क्या किए, लॉगिन किए हुए, ठीक है, ऑलरेडी लॉगिन किए हुए। चलिए हम लॉग आउट कर दिए एंड यहाँ पे आ गए। अभी लॉगिन में आपको आ जाना है, ठीक है। लॉगिन में आने के बाद अभी आपको आपका अगर ऑलरेडी से आईडी बना हुआ है तो आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे एंड पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे। लेकिन अगर आप पहली बार अप्लाई करें तो न्यू यूज़र में आएंगे, ठीक है। अभी न्यू यूज़र में आने के बाद आप अपना मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, ठीक है। मोबाइल नंबर यहाँ देंगे। मोबाइल नंबर देने के बाद देखिए, चलिए मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप कीजिएगा एंड मोबाइल नंबर देने के बाद आपके मोबाइल में एक ओटीपी, चलिए voter एग्जैक्ट मतलब ऑलरेडी मेरा आईडी बना हुआ है तो हम क्या करते हैं, लॉगिन कर लेते हैं। आप क्या कीजिएगा, आप रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, उससे पहले आप अपना लॉगिन कर लीजिएगा। चलिए हम यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं, अपना आईडी दे के लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करते वक्त आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया यहाँ पे सेंड ओटीपी, अभी जैसे ही सेंड ओटीपी कीजिएगा आपके मोबाइल नंबर में ओटीपी आएगा, ठीक है, जिसमें कि छः डिजिट का ओटीपी रहेगा। चलिए अभी देखिए मोबाइल में आ गया, यहाँ से ओटीपी को आप लिख लेंगे एंड यहाँ से उसके बाद लॉगिन में क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन में क्लिक करने के बाद आपका ओपन पेज ओपन हो जाएगा। अभी देखिए voter registration, voter service, EPIC download EPIC, यहाँ से आप voter card को डाउनलोड। तो हम क्या करने वाले, न्यू, न्यू कैंडिडेट जिसका अठारह साल होगी, हम क्या करेंगे, voter card apply करेंगे। तो कहाँ पे आना है, voter रजिस्ट्रेशन में। voter रजिस्ट्रेशन में आने के बाद आपको क्या करना है, फॉर्म कितना छः अप्लाई करना है, सेवन में नहीं करना, एट में नहीं करना है एंड सिक्स में नहीं करना है। फॉर्म छः में देखिए फिल्म फ्रॉम द यू अठारह साल का एज इसमें दिया हुआ है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए आपने जिस नाम से रजिस्ट्रेशन किया आपका नाम ऑलरेडी आ जाएगा। लेट स्टार्ट में क्लिक करेंगे।
एंड यहाँ से आपसे पूछ रहा है, देखिए you are applying for the voter ID first time, क्या आप first time voter ID apply कर रहे हैं तो ऑलरेडी आपका क्या हुआ, देखिए नो ऑलरेडी है voter, मतलब अगर आपके पास ऑलरेडी voter card है आप उसे अपडेट कर रहे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। लेकिन हम क्या करेंगे, फर्स्ट टाइम आपको न्यू voter card कैसे अप्लाई करना वो करके दिखाएंगे। तो आपको क्या करना, यस I am apply में क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट में आना है। नेक्स्ट में आने के बाद आप अपना स्टेट का नाम दीजिएगा, किस स्टेट से आते हैं, तो हम मेरा झारखंड से आते हैं। एंड स्टेट होने के बाद आप अपना डिस्ट्रिक्ट चॉइस कीजिएगा, किस डिस्ट्रिक्ट से आप आते हैं। चलिए पाकुड़ जिला दे देते हैं। उसके बाद असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी मतलब आपका किस विधानसभा से, तो पाकुड़ में टोटल तीन विधानसभा है, महेशपुर, लिट्टीपाड़ा एंड पाकुड़। तो चलिए मेरा आता है लिट्टीपाड़ा, लेकिन हम पाकुड़ करके देखते हैं, तो पाकुड़ में क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ से डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा, जिस आपका जिस जो डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। चलिए हम यहाँ से दे देते हैं, ओके कर दिए। डेट ऑफ बर्थ देने के बाद अभी देखिए selection date of birth, document में आपको क्या देना है, आधार कार्ड देना है, ठीक है। इसमें आधार कार्ड में क्लिक कर दीजिएगा। एंड यहाँ से पूछ रहा है, देखिए आपको क्या पूछ रहा है, सेल्फ अटैच कॉपी डॉक्यूमेंट, मतलब दो एम बी का होना चाहिए। सेल्फ अटैच मतलब आधार कार्ड में सिग्नेचर। एंड यहाँ से अपलोड में क्लिक करेंगे। अभी गैलरी में किस और आपका रखा हुआ अलाउ कीजिएगा। अलाउ करने के बाद अभी देखेंगे किस लोकेशन की ओर आपने रखा है। चलिए हम देख लेते, कोई एक डॉक्यूमेंट ले लेते हैं यहाँ से, चलिए किसी का भी ले लेते हैं। चलिए हम कैमरा में जाके देख लेते हैं। एंड यहाँ से आधार कार्ड, चलिए हम ये अपलोड कर देते एंड यहाँ से क्या कर लेते अपलोड, ठीक है। अभी क्या एंड यहाँ से चूज़ कर लिया। अभी मेरा क्या डॉक्यूमेंट क्या हो गया, अपलोड हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं प्रीव्यू में क्लिक करके। चलिए हम नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आने के बाद आपसे पूछा जाएगा आपका फोटो, फोटो होना चाहिए कितना, 200 के बी में। एंड यहाँ पे आपका हाफ फोटो, सिर्फ स्कैनिंग हो। इसमें प्लस बटन में क्लिक करेंगे। प्लस में क्लिक करने के बाद देखिए चलिए अपलोड फोटो में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे गैलरी में आए। गैलरी में आने के बाद किस और आपका पिक्चर रखा हो, चलिए हम पिक्चर देख लेते हैं। सबसे बढ़िया पिक्चर कौन सा, यहाँ से आएंगे पिक्चर के पास एंड यहाँ से आप अपना पिक्चर को क्या कर लेंगे, फोटो को अपलोड कर देंगे। अभी चलिए फोटो को अपलोड, आपको अगर क्रॉप करना है तो यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं एंड यहाँ से ओके प्रेस कर दें। जैसे कि आपका फोटो क्या हो गया अपलोड। यहाँ पे जेंडर सिलेक्शन करेंगे, मेल एज फीमेल। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है, आपको नाम टाइप करना है, क्या नाम है आपका, यहाँ पे चलिए हम नाम देते हैं। ये हो गया क्या फर्स्ट नाम, ठीक है। यहाँ नेम इन रीजनल मतलब हिंदी में ऑटोमेटिक या ऑटो फिल होता है। सोर नाम में क्या देना है, लास्ट नेम। चलिए लास्ट नेम हम दे देते हैं, लास्ट नेम एंड यहाँ पे ऑटो फिल ले लेते हैं। और चलिए आधार नंबर आपको टाइप करना है, ठीक है, आधार नंबर होना चाहिए। चलिए यहाँ पे कीजिएगा I am not आधार, इसमें क्लिक कीजिए, इसमें क्लिक नहीं करना, ठीक है। इसको क्लिक जब होगा जिसका आधार कार्ड नहीं, तो आप अपना आधार कार्ड यहाँ पे टाइप कर लीजिएगा एंड आधार कार्ड नंबर भी सही से होना चाहिए, ठीक है।
उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ से टाइप कर लीजिएगा। आपने जो मोबाइल नंबर दिया, अगर आपने लॉगिन करके अलग का कर रहे तो आप मोबाइल नंबर रिलेटेड में अलग दीजिएगा। उसके बाद इसमें आप डिसेबल में किसी में नहीं होगा, यहाँ पे अदर में क्लिक करके अदर नहीं देना, ठीक है, ये विकलांग जो उसे यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक कीजिएगा। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद आप अपना फादर का डिटेल डालेंगे या मदर का, चलिए हम फादर का देते हैं, यहाँ पे अपना फादर का नाम लिखना है, ठीक है। चलिए फादर का नाम दे दीजिएगा। अभी जैसे फादर का नाम इंग्लिश में लिखेंगे ऑटो फिल ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। एंड यहाँ पे लास्ट नेम आपको देना है, ठीक है, लास्ट नेम आपको यहाँ पे देना एंड यहाँ से ओपन कर लेना है। चलिए उसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट में क्लिक करना है। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद हाउस नंबर, तो हाउस नंबर आप अपने फादर्स के या तो पिताजी के वोटर के पीछे साइड देखेंगे जिसमें कि हाउस नंबर आपका लिखा हुआ मिल जाएगा। एंड यहाँ से फिर हाउस नंबर देंगे। एंड एरिया, किस एरिया में आप आते हैं, आप अपना गाँव का नाम देंगे यहाँ पे, ठीक है। एंड यहाँ से जैसे आप क्लिक करेंगे ऑटो फिल ऑटोमेटिक आपका ले लेगा। एंड यहाँ से विलेज फिर से देंगे, किस विलेज फिर पोस्ट ऑफिस, आप किस पोस्ट ऑफिस में आते हैं, आपका पोस्ट ऑफिस कौन सा है, यहाँ पे क्या कीजिएगा अपना पोस्ट ऑफिस दीजिएगा एंड यहाँ से ऑटोमेटिक ले लेगा। आप किस, आपका पिन कोड आपके आधार कार्ड में लिखा हुआ रहेगा पिन कोड। एंड यहाँ से तहसील, तहसील मीन्स ब्लॉक, किस ब्लॉक से आप आते हैं, ठीक है, अपने ब्लॉक का नाम दीजिए। अगर किसी का पाकुड़ है तो एंड यहाँ से ऑटो फिल कर लीजिएगा। एंड यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है select address proof, address proof में आप क्या देख सकते हैं, चलिए एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड, मैट्रिक का marksheet, PAN card, voter card, या तो इसमें से कोई भी आपका डॉक्यूमेंट नहीं तो अदर में क्लिक कर, लेकिन मैं आधार कार्ड दे रहा हूँ या तो मैट्रिक का मार्कशीट देता हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ से मैट्रिक का मार्कशीट नहीं है लेकिन आधार कार्ड में क्लिक कर देता हूँ। चलिए एक यहाँ से कर देता हूँ आधार कार्ड। उसके बाद आपको क्या करना, अपलोड में क्लिक कर देना है, ठीक है, इस वाले भाग में अपलोड में एंड गैलरी में आपने किस और रखा है, ठीक है। अभी चलिए हम देखते हैं किस और हमने डॉक्यूमेंट को रखा है। चलिए हमने कैमरा में जाके देखते हैं एंड यहाँ से आ जाते हैं कैमरा में। अभी चलिए हम डॉक्यूमेंट यहाँ से अपलोड कर दिए, यहाँ से क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ से ओके प्रेस कर, जिससे कि आपका डॉक्यूमेंट क्या अभी देखिए अपलोड हो चुका है। एंड यहाँ से रिलेशन टाइप में voter card में आप किसका नाम देना चाहते हैं, फादर का नाम, फादर में क्लिक कीजिएगा, ठीक है। चलिए फादर में क्लिक करने के बाद फादर मेंबर का नाम, ठीक है, यहाँ पे मेंबर का नाम, आपके फादर का नाम जो दिए हैं, ठीक है, यहाँ पे फादर का नाम दीजिएगा, ठीक है, पूरा फादर का नाम जो आपके पिताजी के, एंड आपके पिताजी का जो वोटर नंबर यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ तक होने के बाद आप अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे, किस डिस्ट्रिक्ट में आप आ रहे हैं, एंड यहाँ पे अपना विलेज का नाम, ठीक है, आप किस विलेज में आ रहे हैं, ठीक है।
उसके बाद आप कब से रह रहे हैं तो आप अपना डेट ऑफ बर्थ दे दीजिएगा। सपोज किसी का 2006 है या तो 7 है, यहाँ से आइएगा एंड यहाँ से क्या कीजिएगा, आप अपने अकॉर्डिंग देखिए, चलिए हम चलते हैं, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ से किसी का 2007 है, कब से रह रहे हैं, 1 जनवरी, ठीक है, या तो 1 अक्टूबर, यहाँ से ओके कर दीजिएगा। एंड ओके करने के बाद यस में क्लिक कीजिएगा, ठीक है। यस में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे अपना गांव का नाम, एड्रेस डाल दीजिएगा, ठीक है। एड्रेस डाल दिए एंड यहाँ से आपको क्या कर लेना है, ठीक है। चलिए यहाँ से आप होने के बाद अभी आपको फॉर्म में मिला लेना है, कहीं आपका डॉक्यूमेंट तो कुछ गलत तो नहीं है। चलिए हम मिला लेते हैं। प्रीव्यू में आप देख लेते हैं आपका नाम, ईमेल आईडी, ठीक है, आधार नंबर, करंट एड्रेस, ये सारा डिटेल एक बार रीचेक कर लेंगे। रीचेक होने के बाद अभी डॉक्यूमेंट में देने का आपको क्या करना है, कंफर्म में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म में क्लिक कीजिएगा आपका एप्लीकेशन नंबर एक हो जाएगा, तो एप्लीकेशन नंबर आपका मिल जाएगा। तो चलिए यहीं तक मैं बताता हूँ एप्लीकेशन नंबर कैसे होता है। चलिए एप्लीकेशन नंबर होने के बाद आपको क्या करना है, voter card में आना है एंड यहाँ से डाउनलोड में आना है। डाउनलोड होने के बाद आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, रेफरेंस नंबर में क्लिक करना है एंड यहाँ से रेफरेंस नंबर डाल के आप अपना स्टेट डाल के voter card को डाउनलोड कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। चलिए नेक्स्ट क्लास आप लोग।